नेक्स हम बात करते हैं C++ Identifier की C++ Identifier C++ Identifier क्या होती है यह एक्चल में यह Names होते हैं आपके Variables के, आपके Functions के, आपके Classes के, Methods के यह Names होते हैं, यह Naming Conventions होते हैं जैसे कि आपको मैं नपताया होगा कि जो Variables हैं Variables क्या होते हैं, सबसे पहले तो आपकी यह पता हूँ अचिने Variables क्या हैं, जो जैखके States होती है states, मतलब यह जो x हमने use किया यहाँ पर, यह एक variable है यह y एक variable है वो चीजें वो elements जो जिनके पाँ कोई ना कोई value हो वो variables होते हैं ठीक है, जिनको आप change भी कर सकते अब x की value को मैं change कर सकता था मैंने x की value को y की value दे दी, x की value change होगी न तो मतलब यह variable है ठीक है, y की value को भी मैंने change किया, 5 से 6 कर दिया तो यह variable है लेकिन कुछ होते है constants जैसे 5, इसको मैं कैसे change करूँ, इसको मैं change नहीं कर सकता यह 5, 5 ही रहना है, तो यह constant है, ठीक है तो यह जो variables होते हैं, इनके कुछ name होते हैं, लाजबी नहीं है कि variable का name x, y, a, b, c ऐसे ही कुछ हो, variables का name जो है, वो कुछ, जो है, वो आप कहें कि ऐसा होना चाहिए कि आपको understand हो मतलब आप तो उसको देखो तो आपको पता चले हाँ यार, यह इस मकसद के लिए बना है, जैसे कि हम बात करते हैं कि हमने कोई value store करनी है, student का GPA store करना है हमने, ठीक है तो हम उस variable का नाम GPA रख लेंगे यह इक identifier, ठीक है यह आपका एक name हो सकता है variable का, आपने GPA calculate करना है, एक function बनाना आपने, जिसमें आप GPA calculate करते हो, तो आप उस function का क्या नाम रखोगे, calculate GPA तो यह एक function का name हो सकता है, यह भी एक identifier है ठीक है इसी तरह आपके मजीद variables के names functions के names, classes के names, यह सब क्या होते हैं आपके identifier होते हैं ठीक है, identify इसके लिए कुछ rules होते हैं C++ में, कि मतलब वो कहता है कि यार आप जो नाम आपने रखने हैं variable यह methods के वो ना इस rules के मताबिक होने चाहिए अगर आप ऐसे ही इन rules के हिलाफ नाम कोई रखना शुरू कर दो तो वो अमल हो नहीं करेंगे, अब वो rules क्या है वो rules इस तरह हैं, वो कहता है कि आपका जो identifier वो किसी भी letter से start हो सकता है, चाहे वो small हो, चाहे वो capital हो, यह हो सकता है ठीक है, फिर वो कहता है कि आपका जो identifier है ना, वो underscore से भी start हो सकता है, मतलब आप इस तरह भी लिख सकते हो, underscore GPA, यह भी अला हो है फिर आप इस underscore को अगर बीच में कहीं यूज़ करना चाहते हो, तो वो भी हो सकता है GPA underscore student कि भाई, student का GPA है यह, तो यह भी अला हो है, फिर आप अगर, numeric जो है, वो letters यूज़ करना चाहते हो जैसे कि आप कहते हो, GPA 1 पहला GPA तो यह भी उस हो सकता है कोई मसला नहीं है इसमें ठीक है, तो इस तरह यह चीज़ें जो हैं, वो allow है, identifier के लिए अब क्या चीज़ें allow नहीं है वो है add the rate का sign यह allow नहीं है क्योंकि यह जो है, वो keywords में use हो रहुता है, C++ के तो वो जब हम इसको identifiers में use करेंगे ना, तो वो compiler के लिए मुश्किल हो जाएगा understand करना, कि यह उसका अपना keyword है, कि यह हमारा identifier है, ठीक है तो इसके अलावा हम जो है, वो dollar का sign dollar का sign नहीं use कर सकते क्योंकि यह भी उसके keywords में use होता है उसके पर percentage का sign हम use नहीं कर सकते, percentage वो समझेगा कि हम percentage का function, जो है, वो perform करना चाहा रहे हैं, इसी तरह plus, minus, multiplication यह वोले sign हम नहीं use कर सकते, कोई भी जो हम कहले ना कि ऐसा हमारा जो है, वो symbol जो कि कोई calculation करता है, जो कोई functioning करता है, वो हम use नहीं कर सकते है identify में, क्योंकि उसका एक हास मकसद है C++ language में, ठीक है तो इस तरह की चीज़ें, जो है वो हम, नहीं कर सकते अपने identifier के, मतलब identifier में, मतलब names में names रखने में, तो अश्तियाप करनी ही होती है कोशिश कि यह करनी है, कि कोशिश आपने करनी है, कि कोई भी variable का जो name है, वो आप ऐसा रखो, जिसका कोई मकसद हो, जो understand करने में easy हो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, तो subscribe करें